हेलो स्टूडेंट, अगर आप मैकेनिकल इंजीनियर हैं तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Maharatna Company's के बारे में, मींस Mechanical Engineering की कोर कंपनीज के बारे में जो कि गवर्नमेंट सेक्टर की हैं, जिन्हें हम पीएसयूज भी बोलते हैं, पब्लिक सर्विस यूनिट। हर एक मैकेनिकल इंजीनियर का एक ड्रीम होता है कि इन कंपनीज में वो जॉब ले, साथ ही साथ जो है अपनी लाइफ और अपनी फैमिली की लाइफ को सिक्योर कर सके। जैसे कि N T P C, O N G C, भेल, सेल और भी बहुत सारी कंपनियां हैं। तो इंडिया के अंदर जो महारत्न कैटेगरी है उसके अंदर दस कंपनियां आती हैं जो कि गवर्नमेंट सेक्टर की कोर कंपनीज हैं। मैकेनिकल, सिविल और इलेक्ट्रिकल ब्रांच के बच्चे जनरली इसमें जाते हैं। तो इन सब चीज़ों के बारे में आज हम डिटेल में समझने वाले हैं। तो जैसे कि मेरा नाम अतुल धाकड़ है, मैं खुद मैकेनिकल इंजीनियर हूँ, असिस्टेंट प्रोफेसर हूँ, मुझे दस साल का टीचिंग एक्सपीरियंस है और मेरे टीचिंग एक्सपीरियंस जो है वो मैं शायद आपके कुछ काम आ जाऊँ, इसलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। तो जैसे कि एक मोटिवेशन के साथ मैं स्टार्ट करूँगा। असफलता एक चुनौती है, इसे स्वीकार करो, क्या कमी रह गई देखो और सुधार करो। जब तक ना सफल हो नींद चैन को त्यागो तुम, संघर्ष का मैदान छोड़कर मत भागो तुम। कुछ किए बिना ही जय जयकार नहीं होती, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। तो किसी भी अगर एग्जाम में आप बैठ रहे हैं तो उसमें डेडिकेशन, हार्ड वर्क, आपका फोकस, ये सभी चीज़ें ज़रूरी हैं, जब भी जो है आप किसी भी एग्जाम को निकाल पाओगे। और हर एक स्टूडेंट, वीक से वीक स्टूडेंट जो है हर एक एग्जाम को क्वालिफाइड कर सकता है। तो जैसे कि मैंने आपको ऑलरेडी बता रखा है कि जो Mechanical Engineering की कोर कंपनी है, जिन्हें हम Maharatna Company's बोलते हैं, कुछ नवरत्न कंपनी भी हैं। तो Mechanical Engineering के अंदर जो गवर्नमेंट सेक्टर है उसमें बहुत सारी कंपनी है और इनका पैकेज भी अच्छा है, इसके इसमें वर्किंग कल्चर भी अच्छा है। और साथ ही साथ जो है अगर आप इनमें जॉब करते हैं तो आपकी लाइफ, आपकी फैमिली की लाइफ जो है सिक्योर हो जाती है और एक अच्छी लाइफ होती है। बेसिकली हर एक चीज़ आपको यहाँ पर मिलता है। जनरली अब ये सब चीज़ें आपको मिल रही हैं तो एग्जाम भी जो है गेट के थ्रू इसमें सिलेक्शन होता है बेसिकली, ठीक है ना। तो जैसे कि जो Maharatna Company's है, जो पीएसयूज हैं, जनरली दो हज़ार नौ में जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है उसने डिसाइड किया था कि अगर महारत्न कंपनी में जो कैटेगरीज में जो कंपनीज आ रही हैं उनको कुछ स्टेटस, कुछ चीज़ें मेंटेन करके रखना पड़ेंगी। वो क्या-क्या चीज़ें होती हैं उस चीज़ के बारे में हम समझ लेते हैं जो कि महारत्न कैटेगरी के अंदर आती है। तो जैसे कि पहली जो कंडीशन होती है, जनरली कुछ जो कंपनियां नवरत्न होंगी जनरली उन्हीं को महारत्न की कैटेगरी में रखा जाएगा, उनका कुछ करोड़ में टर्नओवर होना चाहिए, है ना, वो चीज़ होती है। साथ ही साथ और भी बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे चार मेन, मेन पॉइंट मैंने यहाँ पे लिख रखे हैं, तो इनको आप अच्छे से पढ़ लीजिएगा। बेसिकली ये महारत्न कैटेगरीज को, स्टेटस को मेंटेन करने के लिए इन कंपनियों को हम Maharatna Company's बोलते हैं। हो सकता है कि अगर कोई कंपनी ये मेंटेन नहीं कर पाती है तो वो महारत्न की कैटेगरी से खिसक के जो है नवरत्न की कैटेगरी में आ जाती है। तो बेसिकली जो है ये चार पॉइंट को जो Maharatna Company's हैं उनको मेंटेन करके रखना पड़ता है, वो ओवरऑल टर्नओवर से होता है बेसिकली। तो जैसे कि अगर मैं बात करूं जो Maharatna Company's हैं, जो पीएसयूज हैं, दस लिस्ट के नाम हैं, उन लिस्टों के नाम मैं आपको बताना चाहूँगा। जैसे कि सबसे पहले है भारत हैवी इलेक्ट्रिकल लिमिटेड, सेकंड नंबर पे आपका भारत पेट्रोलियम के नाम से है, कोल इंडिया जैसे कि आपने नाम सुना होगा, गेल इंडिया का नाम जो सुना होगा, हिंदुस्तान पेट्रोलियम का आपका नाम सुना होगा, इंडियन ऑयल जैसे हम बोलते हैं, आईओसीएल जिसे हम बोलते हैं, एनटीपीसी जो कि जनरली एक तरीके से पावर प्लांट है, उसके बाद oil natural gas corporation limited जिसे हम ओएनजीसी बोलते हैं, उसके बाद power grid corporation, then steel authority of India जो कि रेलवे के अंदर वर्क करता है। तो ये दस जो है ये Maharatna Company's है बेसिकली। और ये जो Maharatna Company's हैं इनको अपना स्टेटस महारत्न की कैटेगरी में आने के लिए जो मैंने आपको चार पॉइंट बताए वो पॉइंट जो है उनको मेंटेन करना पड़ता है। पॉइंट नहीं मतलब जो उसमें चीज़ें लिखी हुई हैं उन चीज़ों को मेंटेन करना पड़ता है। मीन्स कुछ जो करोड़ का टर्नओवर होना चाहिए, मतलब लास्ट थ्री ईयर का जो टोटल टर्नओवर है वो इतना होना चाहिए। देन उसके बाद और भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं, उस चीज़ में अगर वो कैटेगरी खरी उतरती है तो वो महारत्न की कैटेगरी में आती है। हो सकता है अगर वो नहीं आती है तो वो फिर नवरत्न की कैटेगरी में आती है। तो नवरत्न की कैटेगरी भी कुछ अलग है, उसमें भी बहुत सारी कंपनीज हैं। तो Mechanical Engineering के अंदर आप देख रहे होंगे कितनी सारी गवर्नमेंट सेक्टर बहुत लार्ज है बेसिकली, और इनमें आप अगर जॉब करते हैं तो डेफिनेटली आपकी लाइफ, आपकी फैमिली की लाइफ, आपके आने वाली पीढ़ी की लाइफ बहुत सिक्योर होती है, पैसा है, सब कुछ चीज़ें हैं। तो बेसिकली इसके लिए आपको सिर्फ मेहनत करना पड़ेगी। अगर आप बीटेक स्टूडेंट्स हैं तो गेट के एग्जाम में आपको अंडर मैंने आपको बताया पाँच, पाँच, पाँच सौ, छः सौ के समथिंग आपको रैंक लाना पड़ेगी। तो डेफिनेटली जैसे कि अगर आप जो है जी इन कंपनीज़ के बारे में और डिटेल में जानना चाहते हैं तो मुझे आप कमेंट्स कीजिए, तो मैं एक एक कंपनी को एक्सप्लेन करके डिटेल में आपको बताऊंगा। उसके लिए आप मुझे कमेंट्स कीजिए नेक्स्ट वीडियो बनाने के लिए, तभी जो है मैं इसका वीडियो आपको बनाऊंगा। तो thank you for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है इस यूट्यूब चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर करें। जैसे कि इस यूट्यूब चैनल पर मैं आपको Mechanical Engineering की जितनी भी चीज़ें हैं सभी चीज़ें मैं आपको प्रोवाइड करने की कोशिश कर रहा हूँ मेरे बिजी शेड्यूल से फ्री होके। तो डेफिनेटली रिक्वेस्ट है इस वीडियो को आप ज़रूर लाइक।